Hello everyone, my name is Anish Singh Thakur and आज के वीडियो में हम सीखेंगे Psychology क्या होती है Forex ट्रेडर की, बेसिकली क्या होती है और क्या होनी चाहिए, वो जो डिफरेंस है, वो गैप है, उसको आज खत्म करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले तो हमें समझना है Psychology ऑफ Forex ट्रेडर में Psychology का मतलब क्या होता है। Psychology का मतलब होता है किस तरीके से आप सोचते हैं। क्या होता है, हर कोई एक अलग तरीके से सोचता है। एक इंसान लेट्स से जो पुलिस में, उसकी Psychology अलग होती है, उसको एक तरीका होता है, वो ट्रेंड होता है उस तरीके से सोचने के लिए। एक ड्राइवर होता है, उसकी Psychology अलग होती है, वो रोड्स को अलग तरीके से देखता है, कहीं घूमने जाता है। तो एक कोई बंदा होता है जो अगर आप स्विमिंग पूल में तैर रहे होते हैं, आपकी Psychology अलग होती है, आपको हाथ चलाना, पैर चलाना, मतलब कोई भी चीज़ कर रहे हो लाइफ में। पढ़ाई, स्टूडेंट की Psychology अलग होती है, एक बिजनेसमैन की अलग होती है, एक जॉब वाले की अलग होती है। तो ट्रेडर की Psychology, स्पेशली Forex ट्रेडर की, कैसी होनी चाहिए, क्या चैलेंजेस हैं, कैसे सॉल्व करें, उसकी बात करते हैं। देखो, एक बात बता दूं, अगर बचपन से ही मेरे पापा, मेरी मम्मी, मेरा भाई सब Forex ट्रेडर होते तो मेरे को कोई ये वीडियो देखने की भी जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन जरूरत इसलिए पड़ रही है क्योंकि हमें बचपन से सिखाया नहीं गया है। बचपन से हमें क्या सिखाया गया, सुबह उठो, स्कूल जाओ, होमवर्क करो, पढ़ाई करो, कॉलेज जाओ, एमबीए करो, जॉब लगाओ, जिंदगी सेट है। ये हमें पढ़ाया गया है। तो हम लोग ना उसी तरीके से सोचते हैं कि मुझे जल्दी सो के उठूंगा तो क्या forex में भी सक्सेस मिलेगी, अगर मैं मेहनत करूंगा, हार्डवर्क करूंगा, ज्यादा चार्ट देखूंगा, जैसे ज्यादा पढ़ाई करूंगा तो नंबर, तो क्या मैं ज्यादा पैसा कमाऊंगा? सब गलत है। यहां पे वो हार्डवर्क वाले रूल्स काम नहीं करते। तो Psychology जो है थोड़ी अलग होती है। तो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पांच पॉइंट्स बताऊंगा, वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। अब before I start telling you the points, इस वीडियो के एंड में पांच पॉइंट्स के बाद बताने के लिए बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है मेरे को आपके लिए, बट कंट्रोल करें, उसे ना देखें। अभी आप पूरे पांचों पॉइंट्स सुने मेरी बात, तभी आपको मजा आएगा सुनने में। लास्ट अनाउंसमेंट, चलो स्टार्ट करते हैं। Point number one, reset yourself. Reset yourself मतलब क्या होता है, कभी भी कोई ट्रेडर होता है ना, वो हमेशा रिवेंज के लिए आता है। हमेशा सोच रहा होता है कि मैं पुराना तीन सौ डॉलर का लॉस हुआ था ना, वो निकाल लूं आज, वो मेरा पांच हजार डॉलर का लॉस हुआ था ना, वो निकाल लूं आज, वो निफ्टी में लॉस हुआ था ना पचास हजार रुपए का, वो निकाल लूं आज। और हम लोग कभी भी फ्रेश ट्रेड करने के लिए नहीं आते, हम हमेशा रिकवरी करने के लिए आते हैं। और रिकवरी करने के चक्कर में अपनी पूरी एक्सपेक्टेशन उस ट्रेड से रखते हैं जिसका आउटकम आपके हाथ में नहीं है। आप यूरो यूएसडी को मूव नहीं कर सकते, यूएसडी जेपीवाई को खींच नहीं सकते कि तू नीचे गिर, गोल्ड को बोल नहीं सकते तू ऊपर जा, डाउ जोन्स को धक्का नहीं दे सकते। मतलब हमारे हाथ में आउटकम नहीं होता। हमारे हाथ में क्या होता है, trading प्लान हमारा कि किस टाइप से एंट्री लेनी है, कहां स्टॉप लॉस रखना है, टारगेट रखना है। लेकिन क्योंकि हमारी जो पूरी इमोशनल कैपेसिटी होती है उस आउटकम के लिए होती है कि मेरा लॉस रिकवर हो जाए, तो हम लोग ना हमेशा एक स्ट्रेस में ट्रेड करते हैं। स्ट्रेस में ना विराट कोहली बैटिंग कर सकता है ना लियोनेल मेसी फुटबॉल खेल सकता है। स्ट्रेस में कोई भी परफॉर्मर परफॉर्म नहीं कर सकता, तो आप कैसे कर लेंगे? कम ऑन। तो सबसे पहले आपको रीसेट करना है। रीसेट करना है मतलब अपने आप को समझना है इस बात को कि आज के पहले जो भी लॉस हुआ, जो भी हुआ, उसको मैं भूलता हूं। क्यों? क्योंकि जो पैसा गया ऐसे आ नहीं सकता, नया पैसा कमाया जा सकता है, पुराने को छीन नहीं सकते। तो पहले तो बोलिए रीसेट। मैं माइंड को रीसेट करता हूं, मैं रीस्टार्ट करता हूं और ट्रेड कर रहा हूं फ्रेश, फ्रेश आउटकम के लिए ट्रेड कर रहा हूं। Point number one, before starting any forex trade, reset your mind. चाहे चाहिए तो दो दिन का ब्रेक ले लो, दो दिन का ब्रेक ले लो, चार्ट्स मत देखो, हफ्ते का भर का ब्रेक ले लो, कुछ बुक्स पढ़ लो, but reset yourself. Point number two, discipline in over leveraging. मतलब यार देखो, जो कई बार ना एडवांटेज होता है बेचारा वही चीज ना डिसएडवांटेज में बदल देता है। मतलब क्या है, एक ट्रेडर, Forex ट्रेडर के लिए एडवांटेज क्या होता है? भारी लेवरेज। वही एडवांटेज उस ट्रेडर के लिए डिसएडवांटेज बन जा-, बन जाता है, क्योंकि जो लेवरेज होता है उसे तलवार की तरह कहते हैं, जो दो साइड की तलवार होती है ना, कि यहां पकड़े भी ऐसे हो, मारे तो मर भी सकते हो आदमी और हाथ भी कट सकता है। मतलब कि over leveraging is a big problem in our industry. देखो आप ट्रेड करते हैं, आपको कायदे से पॉइंट वन लॉट साइज लेना चाहिए, लेकिन कभी आपने वन दबा के देखा है ऑर्डर एक्सेप्ट हो जाता है ना? पक्का देखा होगा, <laughs> जितने लोगों ने देखा बताना किया नहीं किया ये गलती, गलती क्या, आप एक्सपेरिमेंट तो करेंगे ना भाई, और कुछ तो बटन दबा के देखेंगे। अपन ने मेटा ट्रेडर में अपना क्लिक किया, हो गया ओवर लेवरेज। अपने एक्सनेस में भी उतना अपन को मिल जाता है लेवरेज, सीएमएस प्राइम में भी मिल जाता है। और फिर क्या होता है, फिर हमें लगता है यार चलता हूँ, चलने देता हूँ। ओवर लेवरेज करने से क्या प्रॉब्लम होती है गाइस? कोई प्रॉब्लम नहीं, अच्छा है ना, मैं तो जानता हूं ना, अगर आप पैसा कमाएंगे तो ज्यादा ही कमाएंगे और बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन गवाएंगे तो अपना स्टॉप लॉस 25 पिप्स का है, 25 पिप में ही ढाई सौ डॉलर उड़ गया, अपना अकाउंट ही 500 का था, मूड खराब हो गया। अब अगला ट्रेड वही पॉइंट नंबर वन, ढाई सौ को रिकवर करने कर रहे हैं, trading के लिए नहीं कर रहे हैं, trading प्रोसेस फॉलो करने के लिए नहीं कर रहे हैं। वो जो पहले पॉइंट में बोला ना कि ढाई सौ रिकवर कर लो अनीश भाई, फिर अपन पूरा प्रोसेस फॉलो करेंगे। यही कहानी बहुत दिनों से चल रही है, परेशान कर दी है। तो एज अ ट्रेडर लेवरेज आपके लिए पावर भी और वो भी है, कहीं ना कहीं कर्स भी है, बून भी है, कर्स भी है। तो देखो, समझो, अपने लेवरेज को कम यूज करो, कम यूज करो, लॉट साइज छोटे रखो और बार बार ट्रेड करो। लॉट साइज बढ़ाना है तो पुल बैक, मतलब पुल बैक पे करो, मतलब कि मार्केट ऊपर गया, अगर बाई किया था तो नीचे आया, किसी सपोर्ट लिया मूविंग एवरेज पे, वापस ऊपर गया, इस तरीके की जगह पे अपना लॉट साइज बढ़ाओ, but don't use the over leverage. तो discipline in over leveraging. Point number three, over trading discipline. मतलब फिर वही बात कि भाई 24 घंटे खुला है Forex मार्केट, पांचों दिन खुला है Forex मार्केट, जब सो के उठे, चाहे सुबह 11 बजे, दोपहर 3 बजे, रात के 2 बजे, ट्रेड चालू है, मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं। मैंने भी गलती करी, आपने भी करी, अब बंद करनी है। आपकी Psychology होनी चाहिए कि भले मार्केट खुला है तो इसका मतलब थोड़ा ना है कि मैं हमेशा ट्रेड में घुसे रहूंगा, हमेशा अपन को ट्रेड में नहीं घुसे रहना है। ओवर trading हो जाती है क्योंकि मार्केट खुला होता है, कोई बात नहीं, आपको बचपन से नहीं सिखाया गया था ना, इसलिए गलती हुई।
अब कंट्रोल करना है। अब आपको समझना है कि देखो, पहले तो जज करो ना, गोल्ड ट्रेड करते हो तो मालूम है आपको अमेरिकन मार्केट के आसपास बहुत बड़ा मूवमेंट आता है, यूरोपियन मार्केट ट्रेड करते हो, यूरो यूएसडी, आपको मालूम है मार्केट दोपहर में एक दो बजे के बाद मूवमेंट आता है। तो आपको ना, मैं आपको एक लिंक दी थी ना, वेबसाइट मैंने दी थी आपको, जिससे आप, आप बेसिक्स ऑफ forex का मैंने वीडियो बनाया था, उसमें टाइमिंग पता करो ना, हाई वॉल्यूम आवर्स कौन से होते हैं आपके पेयर को लेकर के, आप उसी टाइम पे ट्रेड करो ना, दिन भर में कभी भी मत करो। इसका यह मतलब नहीं है कि मान लो आपका हाई वॉल्यूम आवर शाम के छह बजे इंडिया के, लेकिन आपको एंट्री सुबह ग्यारह बजे मिल रही है, लो एंट्री, लो एंट्री, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर ऐसे लेट हो जाए तो लड़ो मत तब कि नहीं अभी फिर से एंट्री कर ले तो अभी शॉर्ट कर दे, नहीं मूव करेगा, साइडवेज जाएगा, दोनों तरफ एसएल खाएगा, कई बार वो चल जाता है। तो try to avoid over trading, know the best times for your pairs, know the best time for your asset and then trade the best times only. तो अपने ओवर trading से बचें। Point number four, generalising. Generalising मतलब कि देखो हमारी आदत होती है ये रुपी में कैलकुलेट करने की कि भाई पच्चीस हजार कैपिटल है, चल यार ट्रेड करते हैं, चल यार साढ़े सात सौ रुपए का हजार बारह सौ का लॉस हो गया। अब यहाँ पे पच्चीस हजार रुपए क्या होता है, कितना होता है भाई, तीन सौ डॉलर। अभी तीन सौ डॉलर का अकाउंट है तो तीन सौ डॉलर का अकाउंट है, अभी स्टॉप लॉस होता तो क्या क्या फर्क पड़ता है भाई, चालीस पचास का लॉस हो गया तो। आप जनरलाइज करने पर लगते हो जब बात डॉलर में हो रही होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को समझे, अपने मेंटल कैलकुलेशन को बना के रखें। मैं जानता हूं जो ट्रेडर है उसी को समझ में आएगा कि जनरलाइजिंग जैसे कि बीस तीस डॉलर क्या होता है यार, पांच डॉलर क्या होता है, दस डॉलर, भाई दस डॉलर ना आठ सौ रुपए होता है, आठ सौ रुपए होता है। आप उसको चिल्लर मत समझो। एक ऐसा होता है यार, बहुत सारी चीजें होती है लाइफ में, प्रेस के वू, डेजा वू, बहुत सारी मेंटल चीजें होती है। कई बार जो ट्रेडर है वो समझेगा इस प्रॉब्लम में फंस जाता है। Never generalise, understand your trading in dollars, so you need to understand कि कितने की वैल्यू है कितने की नहीं है। कई बार हमें लगता है छोटा अमाउंट है, रिस्क ले ले यार, चल कुछ तीन सौ डॉलर ना दोबारा डाल लेंगे, नहीं डालना है तीन सौ डॉलर। यही बोलूं भाई डालोगे पच्चीस हजार रुपये अगेन अगेन हर दिन डालोगे पच्चीस हजार, तो वहां रुकोगे आप। तो understand the value of dollar versus rupees. Point number five, treating forex like a business. क्या होता है, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स हैं जो सही पैसा कमा रहे हैं forex से, सीरियसली। कुछ स्टूडेंट्स हैं जो कि डाउ जोन्स से पैसा कमा रहे हैं, कुछ है जो गोल्ड ट्रेड करके कमा रहे हैं, मनी मैनेजमेंट रूल फॉलो करके। कुछ मेरे स्टूडेंट्स हैं जो मुझे बताते हैं कि वो मुंबई चले जाते हैं, दिल्ली चले जाते हैं, छो-, छोटे शहर में रहते हैं, तो तीन दिन होटल बुक करके रहते हैं और होटल बुक करके अकेले रह करके trading करते हैं। ये नहीं कह रहा हूं कि होटल बुक कर लो, एक बात बता रहा हूं, सबने अपना तरीका बनाया है। मतलब क्या बोलना चाहता हूं, treat your forex as a business. और how do you treat something as a business? By creating the rules and following the rules. Rule number one, कोई टेक्निकल रीजन बनाओ ट्रेड करने का कि भाई डबल बॉटम बनेगा तो लूंगा, भाई मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लेगा तो लूंगा, भाई, अ, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर को तो ट्रेड लूंगा, कि कोई ना कोई टेक्निकल रीजन होगा तो ट्रेड लूंगा, पहली बात। दूसरा रूल कि भाई अगर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ तो दो स्टॉप लॉस है, तीन स्टॉप लॉस के बाद मैं दोबारा ट्रेड नहीं करूंगा, मैं ओवर trading नहीं करूंगा। पॉइंट नंबर थ्री, मैं इतने इतने लॉट साइज से ही करूंगा, लॉट मैं तभी इंप्रूव करूंगा, बढ़ाऊंगा जब मेरे को कुछ ऐसी, ऐसा, ऐसा दिखेगा मेरे ट्रेड में। तो ऐसे करके जब आप रूल्स बनाएंगे, रूल को फॉलो करेंगे तो आप रिस्पेक्ट देंगे trading को। अगर आप एज अ बिजनेस चूज करें, ये forex नहीं stockmarket के लिए भी सच है ये वाली बात, तो if you treat trading as a business Market if and if you respect the market, not like gambler, तो मार्केट भी आपको रिस्पेक्ट देता है, आपको पैसे देता है। तो ठीक है, तो आई होप आपको ये पांचवा पॉइंट भी समझ में आया होगा। अब ये मैंने आपको पांच पॉइंट बता दिए। अब ये पांचों पॉइंट को ना अगर आप लिख लो, अगर तो लिख के नोट्स बना लो और इसको आप अपने वर्ड में ना कमेंट करके बताओ मेरे को कि क्या समझ में आया आपको और कौन सा पॉइंट आपका फेवरेट था, मेरे को जरूर बताना। अब ये जो चीज़ें थी ना, अगर आप मे बी forex से कुछ और ट्रेड करते हैं तो भी बता रहा हूँ, ये सब में अप्लीकेबल होती है, जो क्रिप्टो में भी अप्लीकेबल होती है, वो भी चौबीस घंटे खुला होता है, उसमें भी लेवरेज काफ़ी ले सकता है इंसान। तो ऐसी बात है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, एज अ ट्रेडर अगर आपको लाइफ में कुछ करना है ना, तो there is one thing that is very important which is called discipline. Discipline जो होती है ना, बचपन से नहीं होती। देखो कुछ लोगों के अंदर हमेशा होती है, जैसे आर्मी वाले होते हैं, पुलिस वाले होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि उन्होंने ना प्रैक्टिस की होती है। तो कभी डीमोटिवेट मत होना कि मेरे अंदर डिसिप्लिन, कई लोग ना डिसिप्लिन नहीं ला पाते। अगर आप प्रैक्टिस करोगे ना डिसिप्लिन तो आएगा। मेरे अंदर भी आया, भले तकलीफ देकर आया, टाइम के साथ आया, बट वो आया, तो आपके अंदर भी आ सकता है। चलो अब डिसिप्लिन से याद आया कि डिसिप्लिन ना एक क्वालिटी होती है, एक स्किल होती है, एक लाइफ की स्किल होती है। You know discipline एक लाइफ की स्किल होती है। तो वैसे बहुत सारी स्किल्स होती है। मैंने ना आपको बता रहा हूँ, वो जो अनाउंसमेंट था कि फ़र्स्ट ऑफ जनवरी को नया साल आता है, हर कोई प्लान करता है इस एक जनवरी से मैं अच्छी अच्छी हैबिट्स बढ़ाऊंगा, बुरी बुरी हैबिट्स कम करूंगा, ये अच्छा करूंगा, रिजोल्यूशन लूंगा, और वो रिजोल्यूशन हम लोग लेके फेल कर जाते हैं और सब कुछ खराब हो जाता है। तो मेरे पास आपके लिए एक न्यूज़ है, मैं एक बहुत ही बेहतरीन इवेंट कर रहा हूं, तीन घंटे का लाइफ मैनेजमेंट सेमिनार। मैं booming bulls में एक नया वर्टिकल ओपन कर रहा हूं, लाइफ मैनेजमेंट, जिसमें मैं पहला सेमिनार कर रहा हूं जो तीन घंटे का, जिसमें मैं लाइफ के ना सेवन टू एट पिलर्स के बारे में शेयर करूंगा, जो सारे मिलियनेयर्स बिलियनेयर्स के अंदर कॉमन है। मैंने भी उनको अप्लाई किया, जिस चीज पे को पे हाथ डाला सक्सेस ही सक्सेस मिली। इसका ये मतलब नहीं मैं लकी हूं, लकी कोई नहीं होता भाई, सब मेहनत करते, काम करते, किसी को नहीं पता कि बैकग्राउंड में किसने कितनी मेहनत करी। तो वो मेहनत किस डायरेक्शन में करनी मैं आपको उस तीन घंटे में बताने वाला हूं। उस तीन घंटे में मैं आपको बहुत सुपर्ब नॉलेज देने वाला हूं, कुछ पीडीएफ्स देने वाला हूं, मटेरियल्स, और उसमें भी मैं दो बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन अनाउंसमेंट करने वाला हूं, you know, मजा उसी दिन सुनना तो ज्यादा मजा आएगा। तो अब वो एक लिमिटेड टाइम का इवेंट है जिसमें बहुत ही लिमिटेड लोग आएंगे, क्योंकि बिल्कुल भी वो जूम रजिस्ट्रेशन होगा, एक लिमिट होती है जूम की भी, और उसमें भी लिमिटेड एक स्पेशल रजिस्ट्रेशन होंगे। चाहूँ तो फ्री कर दूं, मैं चाहता हूं फ्री करना, सबको इन्फॉर्मेशन देना, बट क्या है ना, कोई भी चीज़ फ्री करो ना तो फिर लोग रिस्पेक्ट नहीं करते, कमेंट करेंगे उल्टे सीधे, समझ में दस मिनट सुनेंगे, जज करेंगे। तो ये इवेंट रखा है मैंने, बहुत महंगा नहीं, मात्र नौ सौ निन्यानवे यानी कि ट्रिपल नाइन रुपीज़ का। इसको पे कर दोगे तो क्या होगा, आपकी सीट बुक हो जाएगी और आपको दोपहर के तीन बजे एक जनवरी को मेरे साथ बैठना है दो से तीन घंटा, और उसमें जो मैं आपको चीज़ें दूंगा ना, मैं प्रॉमिस करता हूं भूल नहीं पाओगे और सारी चीज़ें अच्छी रहेंगी। मेरी खासी बात क्या है, कठिन कठिन चीज़ों को मैं सिंपल वर्ड में समझा देता हूं, तो मैं समझा दूंगा आपको। सो यार देखो, डू अटेंड दैट इवेंट, आपको डेफिनेटली मौका देता हूं मैं, लिंक दे दूंगा मैं इसी वीडियो के एंड में, उस पर क्लिक कर लेना, जगह बुक कर लेना, पूरी इन्फॉर्मेशन आपको आपके ईमेल पे आ जाएगी, आपको वहीं पेज पे आ जाएगी कि आप फॉलो अप करना क्या है, ठीक है। तो चलो guys, I hope you enjoyed the video.
forex अगर आपको ट्रेड करना है तो आपको बता दूं ब्रोकर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बेस्ट ब्रोकर्स हैं एक्सनेस एंड सीएमएस प्राइम, दोनों मेरे पसंदीदा ब्रोकर्स हैं और उन्हीं ब्रोकर्स को जो अकाउंट खुलवाता है मेरे थ्रू, गिव अवे भी मैं करता रहता हूँ। गिव अवे भी चल ही रहा है अभी भी, एप्पल आईफोन के प्रोडक्ट्स है न्यू ईयर के लिए। आप चाहो तो अपना अकाउंट ओपन करा लो, forex at booming bulls dot com पर अपनी आईडी भेज देना ताकि हमको रजिस्टर हो जाए कि आप हमारे क्लाइंट हो और आप करो ट्रेड, आप करो ट्रेड और आपको भी गिव अवे वगैरह जीतने का मौका मिल सकता है। तो any of this cases guys, definitely click check the link. सबसे पहले लिंक आपको मिलेगा हमारे इवेंट का, उसके नीचे आपको अकाउंट्स ओपन करने का लिंक मिल जाएगा। चलो guys, I hope you enjoyed the video. और कोई वीडियो बनवाना चाहते हो तो बता देना जरूर, और जरूर वो लर्निंग्स जो है 5 पॉइंट्स की वो भी बताना ना। चलो thank you so much, bye bye.